अगर आप जानना चाहते हैं कि मार्च मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज़ होंगी, क्या आपकी एनर्जीज़ होंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप मार्च मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। तो चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि मार्च 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है। आपसे शुरू करते हैं Aquarius, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स। ये कार्ड कहता है कि कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पीछे कुछ टाइम से बहुत एक स्टक एनर्जीज थी जहाँ पे आप उतने एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे थे, या फिर कुछ के लिए हो सकता है बिल्कुल भी एक्शन इनिशिएटिव्स अपने Partner के लिए इस Relationship के लिए नहीं ले रहे थे। एक इनडिसाइसिवनेस वाली एनर्जीज थी और कहीं मार्च स्टार्टिंग में आप इन्हीं एनर्जीज से खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं या फिर इन्हीं एनर्जीज से आप निकल रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा ही एक स्टक वाली एनर्जीज मार्च स्टार्टिंग में Aquarius आप महसूस कर रहे हैं। इसके लिए सब Aquarius के लिए डिफरेंट रीजंस होंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। लेकिन टू ऑफ सोर्ड्स के नीचे कंपैटिबिलिटी का कार्ड कहता है कि अगेन कंपैटिबिलिटी एक बहुत बड़ा रीज़न रह सकता है इन्हीं स्टक एनर्जीज़ के लिए। हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा हो कि आपके Partner उतने कंपैटिबल नहीं हैं, उतना आपको अंडरस्टैंड नहीं करते हैं, उतना आप लोगों के थॉट्स व्यूज़ नहीं एक दूसरे से मैच करते हैं। और देखिए कुछ के लिए ये भी एक रीज़न हो सकता है कि रिलीजन, सोसाइटी या फिर जो भी आपके घर के बड़े हैं वो इतना ज़्यादा नहीं अप्रूव कर रहे हैं आपके Partner को, या फिर उनके पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रह रहे हैं। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए इंटीमेसी का कार्ड कहता है कि आप बहुत एक क्लोजनेस, बहुत एक इंटीमेसी अपने Partner के साथ किसी लेवल पे चाह भी रहे हैं। और देखिए कुछ के लिए ये मेंटल इंटीमेसी हो सकती है, कुछ के लिए इमोशनल इंटीमेसी हो सकती है, लेकिन ज़्यादा एक फिजिकल इंटीमेसी Aquarius आप अपने Partner के साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी पीछे अगर आप चीज़ों को लेकर बहुत रिजिड, बहुत ज़्यादा फिक्सेटेड हो रहे थे, एक ज़िद वाली एनर्जीज थी, लकीर के फ़कीर आप बन रहे थे, तो उसमें थोड़ी सी आप फ्लेक्सिबिलिटी लाना चाह रहे हैं, थोड़ा सा आप यू नो अगेन मैं कहूँगी उन फिक्सेटेड रिजिड एनर्जीज में से खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं, निकल रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि इसके बावजूद कि बहुत एक इंटीमेसी आप मन ही मन अपने Partner के साथ चाह रहे हैं, लेकिन आप अपनी बात से नहीं हट रहे हैं, फिर भी आप बहुत फिक्सेटेड, बहुत रिजिड हो रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा क्योंकि यहाँ पे दोनों ही कार्ड्स रिवर्स हैं। तो अगेन मैं कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है कि इन एक्शन वाली, इनडिसाइसिवनेस वाली, रिजिड स्टबन वाली एनर्जी से आप खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं, उसी के लिए एक एफर्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इन्हीं एनर्जीज में बहुत डीप जा रहे हैं। और देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए हो रहा हो, डीपर लेवल के लिए कंपैटिबिलिटी का कार्ड कहता है, इन्हीं सब चीज़ों के लिए ये एक रीज़न रह सकता है। और इन सब चीज़ों के बावजूद भी एक यू नो इंटीमेसी आप अपने Partner के साथ चाह रहे हैं। किसी भी तरीके की इंटीमेसी हो सकती है, लेकिन फिज़िकल इंटीमेसी ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। और देखिए फिज़िकल एक क्लोजनेस ज़्यादा आप चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए मिड मार्च के बाद से यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स एंड वर्दीनेस के कार्ड्स कहते हैं कि जो भी आप चाह रहे हैं उसी से रिलेटेड या फिर इन जनरल भी बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस आता हुआ दिख रहा है और आप कहीं नेक्स्ट स्टेप्स लेना चाह रहे हैं या ले रहे हैं। बहुत अगेन मैं कहूँगी कॉन्फिडेंटली, असर्टिवली आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, प्रोग्रेस ग्रोथ पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है कि यू नो एंड मार्च में भी आपको ऐसा लगे कि आप दोनों के व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, लेकिन कहीं इस चीज़ को भी आप अंडरस्टैंड करते हुए या फिर इस चीज़ के लेकर भी अगर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े तो वो आप करने के लिए रेडी दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। सबके लिए यहाँ पर भी थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है Partner के साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है पर्सनल लाइफ में कोई चीज़ है उसमें आप यू नो नेक्स्ट स्टेप्स लेना चाह रहे हैं। लेकिन ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि इस Relationship में Partner के साथ आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, खुद को लेकर, Partner को लेकर या फिर इस Relationship को लेकर काफ़ी कॉन्फिडेंट आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Aquarius कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the moon, the distorted masculine. तो देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं कंफ्यूजन की बात करते हैं, किसी लेवल पे यू नो एक टूटा हुआ बिखरा हुआ महसूस करने की बात करते हैं, फियर इनसिक्योरिटीज़ की बात करते हैं, जहाँ पे समझ में ही नहीं आ रहा कि भाई अब आगे करें क्या। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज।
मार्च स्टार्टिंग में आपके Partner के लिए रहती हुई दिख रही हैं। एंड देखिए स्टार्टिंग के बाद से यानी कि मिड मार्च से लेकर एंड मार्च तक के लिए फॉरगिवनेस एंड रिजॉल्विंग कॉन्फ्लिक्ट के कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कहते हैं, या तो पीछे कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहे और उन इश्यूज, उन मसलों का रीज़न या तो Aquarius आपसे कोई गलती हुई या फिर आपके Partner से कोई गलती हुई, उसी की वजह से रहा होगा। और कहीं देखिए मिड मार्च के बाद से आपके Partner इन्हीं इश्यूज, इन्हीं मसलों को सॉल्व करना चाह रहे हैं। यानी कि अगर आपसे कोई गलती हुई तो वो आपको फॉरगिव करना चाह रहे हैं, आपको माफ़ करना चाह रहे हैं, और अगर उनसे कोई गलती हुई तो वो आपसे माफ़ी मांगना चाह रहे हैं। उनको बहुत ज़्यादा लग रहा है कि आप उन्हें माफ़ कर दें। और फिर से मैं कहूँगी रिजॉल्विंग कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड कहता है कि कुछ भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, डिस्टेंस है या फिर गलतियाँ हुई हैं, वो सबको सॉर्ट आउट करना चाहते हैं। इस कार्ड में देखिए लव, कंपैशन, अंडरस्टैंडिंग, एम्पैथी लिखा हुआ है। आई डोंट नो आप कितना देख पा रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है। तो देखिए कुछ ऐसी ही उनकी एनर्जीज रह रही हैं जहाँ पे वो आपका पॉइंट ऑफ व्यू समझना चाह रहे हैं, आपको समझना चाह रहे हैं। बहुत लविंग, बहुत केयरिंग, बहुत कंपैशनेट एनर्जीज के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और फिर से कहूँगी हर चीज़ को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं। और इसी से ही related king of pentacles and knight of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं कि काफ़ी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर काफ़ी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हो रहे हैं एंड साथ ही साथ इमोशनल सेंटिमेंटल भी हो रहे हैं एंड देखिए सेंसिटिव भी हो रहे हैं। कुछ चीज़ें उनको हर्ट भी कर रही हैं या फिर कुछ चीज़ों को काफ़ी वो दिल पर भी लगाते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Aquarius की मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मार्च स्टार्टिंग के लिए आप दोनों की ही एनर्जीज बहुत ग्रेट नहीं दिख रही हैं, लेकिन देखिए Relationship में देखें ओवरऑल तो यहाँ पर मैजिशियन एंड शिवेलरी के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत ज़्यादा बोल्डली, बहुत ज़्यादा करेजियसली आप दोनों ही चीज़ों को डील कर रहे हैं एंड इन द प्रोसेस थोड़ा सा मैनिपुलेटिव होना पड़े, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करना पड़े तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए कहीं फिर से मैं कहूँगी जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ले रहे हैं। एंड देखिए मिड मार्च के लिए या फिर मार्च मंथ के लिए ही कमिटमेंट एंड स्ट्रेंथ रिवर्स के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आप दोनों ही कमिटमेंट चाह रहे हैं, आप दोनों ही टुगेदरनेस चाह रहे हैं, आप दोनों ही एक दूसरे का साथ हमेशा के लिए चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए किसी चीज़ को लेकर एक फ्रस्ट्रेशन रह सकती है, किसी चीज़ को लेकर एक गुस्सा रह सकता है और यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा सा सबके लिए अगेन डिफर करेगा। कुछ के लिए आप दोनों की ही ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं Aquarius, जहाँ पे एक गुस्सा है, एक फ्रस्ट्रेशन है, या फिर आप दोनों में से किसी एक की ऐसी एनर्जीज हो रही हैं। सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन हो सकता है कि देखिए जैसे हमने आपके Partner के कार्ड में देखा फॉरगिवनेस, रिजॉल्विंग कॉन्फ्लिक्ट के कार्ड्स हैं, तो कुछ गलतियां हुई हैं, कुछ मसले हुए हैं, उन पे आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और इसीलिए एक फ्रस्ट्रेशन हो रही है। या फिर पीछे अगर आप दोनों में से किसी एक ने बहुत सब्र रखा था, बहुत पेशेंस रखी थी, तो कहीं उनका एक जैसे बोलते हैं ना थ्रेशोल्ड आ रहा है जहाँ पे उनको ऐसे लग रहा है कि बस अब और नहीं पेशेंस और सब्र रख पाएंगे। तो ऐसी भी एनर्जीज ओवरऑल आप दोनों की, आप दोनों में से किसी एक की रह सकती हैं। एंड कहीं देखिए एंड ऑफ मार्च के लिए king of wands and spiritual maturity के कार्ड्स कहते हैं कि चीज़ें रिजॉल्व होते हुए दिख रही हैं, बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म रह रहा है, एक्साइटमेंट रह रही है और आप लोग बोल्ड डिसीजंस ले रहे हैं, बोल्ड चॉइसेस ले रहे हैं, किसी भी चीज़ से बियॉन्ड द पॉइंट डर नहीं रहे हैं, घबरा नहीं रहे हैं। एंड यहाँ पर स्पिरिचुअल मैच्योरिटी का कार्ड कहता है कि बहुत ही मैच्योरिटी से चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक दूसरे को समझ रहे हैं, एक दूसरे के व्यू पॉइंट को मैं कह सकती हूँ समझने की कोशिश कर रहे हैं और कैसे जो भी आप लोगों का गोल है, जो भी आप लोगों का मकसद है, उसको आप अचीव करें, जो भी चैलेंजेस हैं, इश्यूज़ हैं, कैसे मिलकर दोनों उनको ओवरकम करें, उस पर फोकस रहता हुआ दिख रहा है। तो देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए जो भी हो रहा है, कहीं एंड मार्च में चीज़ें काफ़ी बेटर होती हुई दिख रही हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए मार्च 2023 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।